हेलो गाइज वेलकम बेक टो एमस्टाइब आज हम बात करने वाला है बजाज फाइनांस लिमिटेड जो एक NBFC है और NBFC के इंडिस्टर में लीडिंग कंपनी है सो लेट स्टाट यहां पर हम बात करें बजाज फाइनांस लिमिटेड जो के एक लाज केफ है और एक NBFC है जिसकी मार्केट केपिडिलाइज़ेशन 4,27,999 क्रोर एक साल का रिटन 47 परसंट वन मन्त का रिटन माइनस 5.61 परसंट 52 एक का हाई 8,050 52 एक अलो 4,362 डिविदेट यिल्ट 0.14 परसंट यहाँ पर मैं आपको टिकर टिप की वेबसाइट के लेके आया हूँ यहाँ पर हम एनालिसिस करें तो रिटन वर्सिस एफडी में एफडी से ज़धा रिटन दिया है डिविदेट रेशियो इस नोट एट मच गूड इंट्री पूइंट इस गूड बिकोज स्टॉक इस न अगर हम इसका पीए रिविव्यू करें तो बजाच फाइनांस लिमिटेट का जो पीए रेशियो है वह है 96.84% मुथूत फाइनांस लिमिटेट 15.77% चोला मंदलम इन्वेस्मेंट एन फाइनांस कंपनी 30.35% और सरिदाम ट्रांस फाइनांस कंपनी लिमिटेट 15.84% अगर ह अगर हम बात करें पीए रेशियो की तो बजाच फाइनांस लिमिटेट का पीए रेशियो 11.59% मुथूत फाइनांस लिमिटेट 3.81% चोला मंदलम इन्वेस्मेंट एन फाइनांस कंपनी 4.81% स्रीराम ट्रांस फाइनांस कंपनी लिमिटेट 1.82% अगर हम बात करें 15% यहां पर हम promoter का holding का trend देखे तो total promoter के holding in last 6 months promoter holding in the company has almost states constant और there is plus promoter holding is insignificant अगर हम institutional holding का trend के बारे में बात करें तो in mutual fund in last 3 months mutual fund holding of the company has almost states constant और FIS की बात करें तो FIS की holding भी constant है अगर हम overall share holding pattern के बात करें तो total promoter के पास जो holding पड़ी हुई है वो है 56.03% mutual funds के पास 7.19% other domestic institutions के पास 2.53% FIS के पास जो holding पड़ी हुई है वो है 23.64% और आप और मेरे जैसे retail निवेसक के पास जो holding पड़ी हुई है वो है 10.60% यहाँ पर मैं आपको एक दिन के चार्ट पर लेकर आया हूँ यहाँ पर हम कुछ levels identify करेंगे first of all हम बात करें MSED की तो MSED के जो histogram से वो zero line के उपर form हो रहा है और यहाँ पर एक bullish crossover भी generate हो चुका है यहाँ पर मैंने कुछ levels identify की है अगर हम बात करें 23rd August 2021 तो Bajaj Finance Limited के ने जो low बनाया 6697 अगर हम बात करें 29th November 2021 को तो Bajaj Finance Limited ने low बनाया 6678 तो यह 6600 के level पर एक support लेता हुआ दिखाई दे रहा है और यह 6600 के level से यहाँ से एक बड़िया bounce back दिखाई दे रहा है यहाँ पर मैंने higher side के ओपर कुछ levels identify की है अगर हम बात करें 27th October 2020 की तो वहाँ पर Bajaj Finance Limited ने high बनाया 7979 अगर हम बात करें 9th November 2021 को तो Bajaj Finance ने high बनाया 7754 18 November 2020 को 7697 तो around यह 7800 के level पर एक बहुत ही resistance फेस कर रहा है अगर हम exponential moving average जिसके बात करें तो 5 दिनों का जो exponential moving average है वो निकल क्या रहा है 7157 9 days का exponential moving average जोकी निकल क्या रहा है 7136 21 days का exponential moving average जो निकल क्या रहा है 7225 50 days का exponential moving average जोकी निकल क्या रहा है 7304 और 100 days का exponential moving average जो निकल क्या रहा है 7066 तो ये almost अपने 100 days के ये में को claim कर चुका है और उसके उपर trade हो रहा है और current market prices 7360 अगर आपके पास holding पड़ी है तो आपको continue करना चाहिए और अगर आप इसमें fresh buying करना चाहते है तो fresh buying भी कर सकते है आप इसमें छोटी-छोटी quantities उठा सकते है और accumulate कर सकते है अगर आप इसमें short term के लिए buying करना चाहते है तो कर सकते है stop loss में suggest करूँगा 6678 जो कि 29th of November 2021 को बनने वाला लो है अगर higher set के उपरम targets की बात करे तो target रहेगा 7697 जो कि 18 November 2021 का high है और यहाँ पर sustain करने के बाद further इसके उपर चाहेगा तो यहाँ पर मैं आपको NSE की website पे लेके आया हूँ यहाँ पर हम बात करें इसमें होने वाले कारोबार के बारे में तो बजाच Finance Limited आज almost 3.5% है और आज जो इसमें quantity trade हुई लोग 8 December 2021 को जो total quantity trade हुई 11,77,000 और जो quantity delivered हुई 4,6,000 almost 35% के delivery risk इसमें हो चुकी है किसी भी परकार का निवेस करने से पहले आप अपने Financial Advisor के राई सरूर ले Hope you guys you enjoyed the video Thank you for watching Please share and subscribe our channel Thank you Thank you